दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं बार्सिलोना सीरीज के जो आज सेकंड मैच होगा दोस्तों C A T versus F T H के दरमियान में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करेंगे और अपन लोग बताएंगे दोस्तों सी ए टी और एफ टी एच के कौन से खिलाड़ी आपको इस मैच में ओपन करते हुए दिखेंगे, कौन से खिलाड़ी दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट डाउन पे बल्लेबाजी करेंगे, जितने भी प्लेयर्स है सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ मैं आपको सारी जानकारी दूंगा इस वीडियो के अंदर। कैप्टनसी के लिए किसको लेना सही रहेगा दोस्तों इस मैच में, किसको आप वाइस कैप्टनसी के लिए ट्राई कर सकते हैं, सारे खिलाड़ियों का इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूं। दोस्तों जो भी भाई हमारे चैनल को नए ज्वाइन किए दोस्तों, जो भी भाई हमारे चैनल पे नए ज्वाइन किए हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर ले दोस्तों और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, जो आपको इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में लिंक मिल जाएगा पिन किया हुआ सबसे टॉप में, तो जल्दी से क्लिक करके ज्वाइन कर लें, क्योंकि दोस्तों आप अगर आप ज्वाइन करते हैं तो फाइनल टीम आपको अपडेट किया हुआ मिल जाएगा लाइनअप के बाद। तो आफ्टर टॉस अगर फाइनल टीम चाहते हैं तो ज़रूर ज्वाइन कर लेना। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे मैच के बारे में। दोस्तों सी ए टी और एफ टी एच के जो ये मुकाबला होगा उसी ग्राउंड पे होगा जो पहला यहाँ पे बार्सिलोना सीरीज के मैच हुआ था, और इस सीरीज के सारे मैचेस एक ही ग्राउंड पे हो रहे हैं दोस्तों। यहाँ का पिच देखोगे तो बैलेंस सरफेस है, बैट्समैन बॉलर्स दोनों को सपोर्ट देखने को मिल रहा है, और यहाँ का एक एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर देखा जाए तो 100 के आसपास फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर देखने को मिल सकता है, 80 से 100 के बीच में। दोस्तों अगर सी ए टी की टीम की बात करेंगे तो इस टीम से आपको खेलते हुए नजर आएंगे ताहिर इलियास, जो कि राइट हैंडर बैटिंग करते हुए दिखेंगे। टोटल अपने करियर में पाँच मैचेस इन्होंने खेला है, 81 रन स्कोर करा है दोस्तों, एक सौ छिहत्तर के आसपास इनका स्ट्राइक रेट रहता है। बल्लेबाजी अपने करियर में करा है इन्होंने, बॉलिंग करते हुए आपको नहीं दिखेंगे। अगर आप इनको लेना चाहते हैं तो एज ए बैट्समैन सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बाद में बताऊंगा किसे ट्राई करना चाहिए किसे नहीं करना चाहिए। पहले आप यहाँ पे सारे खिलाड़ियों का जानकारी ले लें अगर आप एक अच्छा फैंटेसी प्लेयर है तो। यही यही दोस्तों ये नेचर होना चाहिए, क्योंकि अगर आप जानकारी लोगे तो आपको खुद समझ में आएगा किसे लेना सही रहता है, किसे यहाँ पे ड्रॉप कर सकते हैं, आपको खुद फील आएगा। दोस्तों आवाशिश अहमद ये राइट हैंडेड बैटिंग करते हैं, 36 मैचेस अपने करियर में खेले हैं और यहाँ पे नौ सौ पैंसठ रन स्कोर करा है दोस्तों, एक सौ यहाँ पे पंचानवे के आसपास इनका स्ट्राइक रेट रहता है। बल्लेबाजी काफ़ी बेहतरीन करा है और ये आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में नजर आएंगे। इनका अगर आप सिलेक्शन देखोगे तो जाके चेक कर लो, दस परसेंट से भी काफ़ी कम है। देखो खेलने के ना इनके काफ़ी कम चांसेस है, एक कारण है कि लोग इनको ड्रॉप कर रहे हैं, लेकिन एक चीज़ याद रखना, अगर लाइनअप के बाद ये खेलते हैं तो इनको अपने टीम में लेते हुए जा सकते हो, क्योंकि विकेट कीपर में दोस्तों इनसे बेटर खिलाड़ी नहीं है, लेकिन खेलने के काफ़ी कम चांसेस होने के कारण लोग इनको अभी इग्नोर करते हुए चल रहे हैं। बाकी सिराज इकबाल की बात करेंगे, इनका कोई भी स्टेट्स मौजूद नहीं है, फिर भी इनका सिलेक्शन देखोगे तो काफ़ी कम है। नए खिलाड़ी है, बैटिंग का मौका दिया जा सकता है, हो सकता है कैप्टन इनको आज ट्राई करे, तो अगर आप इनको लेना चाहोगे तो याद रखना नए प्लेयर है दोस्तों।
वहीं अगर बात करेंगे अतीफ के बारे में, अतीफ नदीम के बारे में, ये राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। तीन मैचेस इन्होंने खेले हैं अपने करियर में, इनको को यहाँ कोई भी स्कोर नहीं है मौजूद, यहाँ पे देख लेना दोस्तों, यहाँ पे कोई भी मतलब ये बैटिंग करने का मौका इनको दिया ही नहीं गया है। अतीफ नवीन जो कि यहाँ आपको बल्लेबाजी करते हुए दिख सकते हैं, लेकिन अभी तक देखोगे अपने करियर में कुछ खास स्टेट्स मौजूद नहीं है। जमशेद अफजाल की बात करेंगे, राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए दिखेंगे, ग्यारह मैचेस अपने करियर में खेले हैं, वन नाइन्टी वन रन स्कोर कराए इन्होंने, दो सौ बत्तीस के आसपास इनका स्ट्राइक रेट रहता है। बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे, एज ए बैट्समैन को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। बाकी वकास मिराज की बात करेंगे, राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए देखेंगे, इनका भी कोई भी स्टेट्स मौजूद नहीं है दोस्तों। ऑफिशियल साइट में कोई भी बता रहा है तो याद रखना रॉन्ग बताएगा, क्योंकि अगर आप ई के ऑफिशियल साइट में जाके चेक करोगे तो कोई भी स्टेट्स इनका देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों अगर हैडर की बात करें गाइस, जुल्फिकार हैडर के बारे में, जो कि राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, राइट आर्म फास्टर बॉलर भी है। ग्यारह मैचेस अपने करियर में खेले हैं, एटी टू रन यहाँ पे ग्यारह मैचेस खेले हैं, एटी टू रन स्कोर करा है। स्ट्राइक रेट की बात करेंगे तो एक सौ छियासी के आसपास इनका स्ट्राइक रेट रहता है। बाकी तेरह विकेट अपने नाम किए हैं इक्कीस ओवर की गेंदबाजी में। अच्छे प्लेयर्स हैं, बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग से भी आपको पॉइंट देंगे, तो इनको अपने टीम में आप ले सकते हो। बाकी बात करेंगे मोहम्मद हसन के बारे में, ये राइट हैंड बैटिंग करते हुए दिखेंगे दोस्तों। बीस मैचेस अपने करियर में खेला इन्होंने, चौबीस रन बनाए हैं, जिसमें से पंद्रह विकेट इन्होंने अपने नाम किए अड़तीस ओवर की गेंदबाजी में। ये काफ़ी अच्छी बात है, दो ओवर तक कंप्लीट गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे, इनको अपने टीम में आप ले सकते हैं। आज़ाद भट्ट ये राइट हैंड बैटिंग करते हुए दिखेंगे, थर्टी थ्री मैचेस इन्होंने खेले हैं, आठ सौ छत्तीस रन स्कोर कराया दोस्तों, पांच विकेट अपने करियर में निकाले हैं और इनका सिलेक्शन भी जाके देखोगे तो काफ़ी कम है और इसका फ़ायदा आप ले सकते हैं, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, दो सौ से भी इनका ऊपर स्ट्राइक रेट रहता है, बहुत ही सुपर बल्लेबाज है। इनको इनको दोस्तों हम लोग अपने टीम में लेते हुए चलेंगे, सिलेक्शन जाके चेक कर लो, काफ़ी कम है। बाकी गुलाम की बात करेंगे, लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करते नजर आएंगे, स्पिनर है, यहाँ पे उन्नीस मैचेस अपने करियर में खेले हैं, जिसमें से संतावन विकेट संतावन रन अपने नाम किए, चौदह विकेट यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे निकाले हैं। ये काफ़ी अच्छी बात है, तेईस ओवर की गेंदबाजी में काफ़ी बढ़िया विकेट निकाले हैं। बॉलिंग से भी अच्छा एक्सपीरियंस है, आपको बॉलिंग से भी स्पिनर करते हुए देखेंगे और अच्छे यहाँ पे विकेट निकाल रहे हैं तो ले सकते हैं। बाकी गुलाम सरवार की बात करेंगे, राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए देखेंगे, ऑफ स्पिनर है, तीस मैचेस अपने करियर में खेले हैं, तेरह रन स्कोर कराए दोस्तों, यहाँ पे सोलह विकेट अपने नाम किए हैं और यहाँ पे तेईस मैचेस के यहाँ पे तेईस ओवर की गेंदबाजी में अच्छे विकेट निकाले हैं, तो ये भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है और एज ए बॉलर आप इनको भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये जो स्टेट्स देख रहे हो ये है सी ए टी का स्टेट्स, जो कि सारे खिलाड़ियों का डिटेल्स आप देख सकते हैं दोस्तों। लेकिन सेकंड टीम की बात करेंगे यहाँ पे एफ ए टी की टीम के बारे में। इस टीम की तरफ से आपको गुरविंदर खेलते हुए नजर आएंगे, जो लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आते हैं दोस्तों। और यहाँ पे चार मैचेस अपने करियर में खेले हैं, जिसमें से अगर आप देखेंगे 125 रन स्कोर कराए इन्होंने और 189 के आसपास इनका स्ट्राइक रेट रहता है, एक विकेट इन्होंने अपने नाम किए हैं। बल्लेबाजी से अच्छे स्कोर कर सकते हैं, टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करेंगे तो इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। बाकी हरजिंदर सिंह की बात करेंगे, राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, पांच मैचेस अपने करियर में खेले हैं, जिसमें से ग्यारह रन स्कोर करा है और अठहत्तर के आसपास इनका स्ट्राइक रेट रहता है। इनको हम लोग ड्रॉप करते हुए चलेंगे, इनका परफॉर्मेंस कुछ खास है नहीं। लेकिन अगर यहाँ पे देखोगे हर गुरजीत सिंह के बारे में, देखो दोनों में ना आपको यहाँ पे यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होना है, क्योंकि दोस्तों अगर आप देखोगे यहाँ पे जी है यहाँ पे और इनका जे है, तो ये दो प्लेयर हैं, आप जाके चेक कर लो, इनका स्टेट्स देखोगे तो इनसे काफ़ी बेहतरीन है और इनको अपने टीम में लेते हुए चलना है। राइट हैंड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, अट्ठारह मैचेस अपने करियर में खेले हैं, एक सौ छब्बीस रन स्कोर करा है और वन ट्वेंटी वन का स्ट्राइक रेट रहता है इनका दोस्तों। एक विकेट निकालें, देखो बॉलिंग काफ़ी कम करेंगे, बॉलिंग से इनसे उम्मीद भी मत रखना, आपको बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे काफ़ी बेहतरीन, तो आप इनको एज ए बैट्समैन ले सकते हो। बाकी भवनदीप सिंह की बात करेंगे दोस्तों, ये राइट हैंड बैटिंग करते हुए दिखेंगे, सात मैचेस अपने करियर में खेले हैं जिसमें से छत्तीस रन इन्होंने स्कोर करा है। इनका भी स्टेट्स मुझे कुछ खास नहीं लग रहा है, इनको भी ड्रॉप करेंगे। संतानु शर्मा सनु की बात करेंगे, राइट हैंड बैटिंग करते नजर आएंगे, राइट आर्म फास्टर बॉलर भी है, बाईस मैचेस अपने करियर में खेले हैं, फिफ्टी थ्री रन स्कोर करा है, नाइन्टी सिक्स के आसपास इनका स्ट्राइक रेट रहता है। मनजिंदर सिंह लवली की बात करेंगे तो ये राइट हैंड बैटिंग करते हुए देखेंगे, चौबीस मैचेस अपने करियर में खेले हैं जिसमें से टू फिफ्टी नाइन रन स्कोर करा है दोस्तों, यहाँ पे सत्रह विकेट अपने नाम की हैं। ये काफ़ी बढ़िया स्टेट्स आप कह सकते हैं जो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी इनको इंपॉर्टेंट बनाता है। रीज़न ये है कि गेंदबाजी काफ़ी शानदार करते हुए दिखेंगे और दो ओवर तक कंप्लीट करते हुए नजर आएंगे, तो इनको अपने टीम में ले सकते हैं, अच्छे प्लेयर है, कैप्टनसी के लिए हम लोग ट्राई करेंगे। बाकी अगर यहाँ पे देखोगे शकीबुल इस्लाम के बारे में तो राइट हैंड बैटिंग करते बने रहेंगे, सत्ताईस मैचेस खेले अपने करियर में और थ्री थर्टी टू रन स्कोर करा दोस्तों, यहाँ पे वन सिक्सटी फोर के आसपास इनका स्ट्राइक रेट है और बारह विकेट अपने नाम की हैं। ये भी एक अच्छा ऑप्शन रहने वाला है, इनको अपने टीम में ले सकते हैं जो बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे। बाकी कुलदीप सिंह, सिंह की बात करेंगे, तेईस मैचेस खेले हैं, वन ट्वेंटी फोर रन स्कोर करा है, एक सौ तीस के आसपास इनका स्ट्राइक रेट रहता है और काफ़ी एक्सपीरियंस है इनके पास। यहाँ पे बॉलिंग से भी काफ़ी बढ़िया विकेट निकाले, ये भी एक अच्छा चॉइस रहेगा, इनको भी अपने टीम में आप ले सकते हैं। बाकी डेविड मिया की बात करेंगे तो सोलह मैचेस खेले हैं, एक सौ यहाँ पे चार सौ एक रन स्कोर करा है दोस्तों। बल्लेबाजी करते हुए देखेंगे, अच्छे बल्लेबाज है, आप एज ए बैट्समैन ट्राई कर सकते हैं। बाकी अमनदीप यहाँ पे बात करेंगे मनवीर सिंह के बारे में दोस्तों, राइट हैंड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, इनका कोई भी स्टेट्स खास नहीं देख सकते हैं, बल्लेबाजी से कुछ खास प्रदर्शन है नहीं, तो इनको ड्रॉप करते हुए चलेंगे। बाकी लखवीर सिंह जो कि ग्यारह मैचेस खेले हैं दोस्तों, एक सौ चार रन स्कोर करा है दोस्तों, यहाँ पे एक सौ तेईस के आसपास इनका स्ट्राइक रेट रहता है। ये अच्छे बल्लेबाज है और बल्लेबाजी आपको करते हुए दिखेंगे तो कहीं ना कहीं ये एक अच्छा चॉइस रहेगा, आप लेना चाहते हैं तो इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों देखो ये नया मैच है, दोनों ही टीम न्यू मुकाबला खेलेगा, तो यहाँ पे जो भी स्टेट्स आपके लिए यहाँ पे ज़रूरी है, सारे खिलाड़ियों का करियर रिजल्ट देख सकते हैं और इसी के बेसिस पे आपको यहाँ पे इसी के लॉजिक को यहाँ पे यूज़ करना है। तो उम्मीद करता हूँ काफ़ी कुछ आपको जानकारी मिला होगा। बाकी कुछ भी यहाँ पे अगर यहाँ पे दोस्तों छूट रहा है, याद रखना लाइनअप के बाद मैं प्लेइंग इलेवन के साथ काफ़ी कुछ जानकारी आपको टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा। जिसने ज्वाइन कर लिया है सही है, जिसने नहीं करा है इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, तो जल्दी से क्लिक करके हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। बाकी दोस्तों चैनल पे नए बने हो तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले भाइयों और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। बाकी चलिए हम लोग इसके बेसिस पे एक डेमो टीम की ओर बढ़ते हैं।
दोस्तों शुरुआत करेंगे हम लोग सबसे पहले विकेट कीपर से। देखो यहाँ पे एच सिंह की अगर स्टेट्स देखोगे ना और एल सिंह यहाँ पे एल सिंह विंटी के बारे में देखो, यहाँ पे एच सिंह का स्टेट्स और इनका स्टेट्स, इनसे भी बेटर यहाँ पे ए अहमद का स्टेट्स मैंने आपको बताया है। याद रखना लाइनअप आएंगे, अगर ये खेलेंगे तो इनको हम लोग अपने टीम में ट्राई करते हुए चलेंगे, लेकिन फिलहाल ड्रॉप कर रहे हैं क्योंकि खेलने के काफ़ी कम चांस है। अगर लाइनअप पे रहेगा तो हमारा टीम चेंज होगा, अपडेट होगा और टीम आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में दे दिया जाएगा। अभी फिलहाल यहाँ पे एच सिंह को ट्राई करते हुए चलेंगे जो कि एफ टी एच की टीम की तरफ से टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करेंगे। दोस्तों बैटिंग की बात करेंगे तो मैंने तीन इंपॉर्टेंट बैट्समैन को अपने टीम में ट्राई कर रखा है। एच सिंह हाई इंपॉर्टेंट है, जी सिंह को मैंने ट्राई किया हुआ, ये टीम के टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करेंगे, टीम का ओपन करते हुए दिखेंगे। देखो यहाँ पे ए जाहिर का भी स्टेट्स शानदार है। देखो ये ना नए खिलाड़ी याद रखना दोस्तों यहाँ पे, और नए खिलाड़ी को चांस देने का काफ़ी ज़्यादा मौका है और हो सकता है कि कैप्टन और टीम इस वजह से भी इनको खिला रहा हो। बाकी एस इकबाल इनको लेते हुए चलेंगे, इनका भी स्टेट्स काफ़ी शानदार था करियर रिजल्ट। जिसने वीडियो को शुरू से देखा होगा उनको सारी चीज़ें नॉलेज होगा। दोस्तों अगर बात करेंगे ऑलराउंडर के बारे में तो मैंने चार इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर को अपने टीम में ट्राई कर रखा है। एम सिंह लवली इंपॉर्टेंट रहने वाला है जो टीम के दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। एस लंबे टीम के दो ओवर गेंदबाजी करेंगे, दोनों के दोनों टीम के टॉप ऑर्डर का बल्लेबाज भी है। और एम सिंह लवली को कैप्टनसी के लिए भी ट्राई करते हुए चलेंगे। जिसने हाइडर को मैंने ट्राई किया हुआ, जिनका भी स्टेट्स काफ़ी शानदार है दोस्तों। और यहाँ पे अगर आप देखोगे ए बट इनका सिलेक्शन मैंने आपको पहले कहा था काफ़ी कम है। अगर लाइनअप में अगर ये रहेंगे तो बहुत अच्छा पीक बनेगा दोस्तों, लेकिन फिलहाल अभी इनको यहाँ पे लेते हुए चल रहे हैं और लाइनअप में अगर नहीं रहते हैं तो चेंज होगा और टीम आपको अपडेट कर दिया जाएगा। फिलहाल मैं करियर रिजल्ट के बेसिस पे और खिलाड़ियों का जो भी स्ट्रॉन्गनेस है इसके बेसिस पे मैं टीम क्रिएट कर रहा हूँ। लेकिन बॉलिंग की बात करेंगे दोस्तों तो मैंने यहाँ पे तीन बॉलर को ले रखा है। सी ए टी के टीम की तरफ से ये दो ओवर तक गेंदबाजी करेंगे, ये टीम के मेन गेंदबाज, ये भी कंप्लीट और बॉलिंग करेंगे दोस्तों। और एन जेसन को मैं ट्राई कर रहा हूँ, ये भी टीम के मेन गेंदबाज है। दोस्तों कैप्टनसी की बात करेंगे तो एम सिंह को मैं ट्राई कर रहा हूं और वाइस कैप्टनसी के लिए एस के साथ जा रहा हूं दोस्तों। यहाँ पे जैसे एस इस्लाम जो कि आपको दो ओवर तक गेंदबाजी और टीम के टॉप पे बल्लेबाजी भी करते हुए दिख जाएंगे। दोस्तों आप इस टीम को फिलहाल सेव करके रख लो, यहाँ पे अगर कोई भी चेंजेस होता है तो मैं फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। जिसने ज्वाइन कर लिया है सही है, जिसने नहीं करा है इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जल्दी से क्लिक करके ज्वाइन कर लें। बाकी मिलते हैं भाइयों नेक्स्ट वीडियो में।